तो welcome है दोस्तों। देखिए cipet का कुछ दिन पहले मैंने एक नोटिफिकेशन डाला था, उस पर जो है आप लोगों ने बहुत सारा लोगों ने सपोर्ट किया एंड देखा। अब देखते हैं कि ये जो है आपने अलग वीडियो मांगा था, तो देखिए हमने एक अलग वीडियो बना रहा है उसके लिए, और वहाँ पे कुछ लिमिट सीट्स हैं, लेकिन इसमें जो है अनलिमिटेड सीट्स हैं और आपको जो है यहाँ पे एडमिशन लेने का पूरा अपॉर्चुनिटी मिलेगा ऑल ओवर इंडिया से, ठीक है। देखते हैं, और यह आपको रांची में मिलेगा। देखिए नाम है central institute of petrochemical engineering and technology, short में cipet बोलते हैं, ठीक है। इसमें जो है आपको एडमिशन के लिए आपका ये एडवर्टाइजमेंट निकाला गया है। अब देख लेते हैं तो कहाँ पे होगा जी, तो देखिए यहाँ पे लिखा है हेराल रांची झारखंड, और ये आपका पिन कोड है, ठीक है। अभी मैं सारा कुछ डिटेल में बताऊंगा, आप हमारे साथ बस जुड़े रहें। देखिए cipet, cipet का मैंने फुल फॉर्म बता दिया। अब देखिए एडमिशन टेस्ट डेट कब होगा, सारा कुछ क्या होने वाला है, प्रोसेस ऑनलाइन होने वाला है, ठीक है, यहाँ पे हम जान लेंगे। तो एडमिशन टेस्ट 2023 एडमिशन ओपन हो गया है एंड अप्लाई आपको ऑनलाइन करना है। देखिए यहाँ पे बोला गया है कि आपको अप्लाई ऑनलाइन करना है, यहाँ पे देखिए, ठीक है। और किसी भी प्रकार की दिक्कत होगी तो ये कॉन्टैक्ट नंबर दिया है, वैसे कोई दिक्कत नहीं होगी, जैसा कि अगले बार दिक्कत हो रहा था आप लोगों को, बहुत से लोगों को, इस बार कोई दिक्कत नहीं होगी। इस फॉर्म में जो है आपको पार्टिसिपेट करने के लिए एडमिशन में यहाँ पे योग्यता रखी गई है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, कि आप सिंपली टेंथ पास हो तब भी आप यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे, ट्वेल्थ पास हैं फिर भी आप अप्लाई कर पाएंगे, आईटीआई हैं फिर भी आप अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। पास हैं या फिर अपियर है, बस टेंथ पास होना चाहिए, ट्वेल्थ आप अपियरिंग है तब भी आप अप्लाई कर पाएंगे, आईटीआई आप अपियरिंग है तब भी आप अप्लाई कर पाएंगे, बस टेंथ आपका पास होना चाहिए, ठीक है। अब देख लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट। तो यहाँ पे जो है इंपॉर्टेंट डेट है, date of starting for online CAT application, आपका 24 तारीख से जो है इसका स्टार्ट हो गया है, 24 फरवरी से, और लास्ट डेट जो है आपका अब 28 मई को है, ठीक है, 28/5/2023 को है। और यहाँ पे जो एग्ज़ाम होगा इसका date of CAT all over India, all over India में आपका जो है दोस्तों एग्ज़ाम होगा 11/6/2023 को, ठीक है। 11 तारीख छठा महीना 2023 को एग्ज़ाम होगा। एंड यहाँ पे देखिए आपको कैरियर जो है मतलब एक तरह से सिक्योर ही हो जाएगा, एक्सीलेंट कैरियर अपॉर्चुनिटी यहाँ पे आपको दी जाती है the field of plastic के क्षेत्र में, प्लास्टिक इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में, ठीक है। अब देख लीजिए यहाँ पे मैं अभी कुछ सारा कुछ दिखाऊंगा। एंड ये देखिए यहाँ पे सारा कुछ है। अब मैं योग्यता को डिटेल में एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे तीन प्रकार की पोस्टें हैं। पहला है आपका जो है पोस्ट के से मतलब पोस्ट क्या बोलेंगे, यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि कोर्स है, ठीक है। ये तीन प्रकार के आपके कोर्स हैं। पहला है प्लास्टिक मोल्ड टेक्नोलॉजी में डिप्लोमा, ठीक है।
और दूसरा है प्लास्टिक टेक्नोलॉजी में डिप्लोमा। इन दोनों जो है आपका थ्री ईयर का कोर्स है और इसमें आपको मांगा गया है कि सिंपली आप टेंथ पास है ना, टेंथ, उनके लिए आप अप्लाई कर पाएंगे। दसवीं कक्षा जिन छात्रों ने बोर्ड की परीक्षा दी है वे भी अप्लाई कर सकते हैं इसके लिए, ठीक है। प्रवेश के माध्यम से तो देखते हैं cipet प्रवेश परीक्षा 2023 ऑनलाइन आवेदन करना होगा आपको, और मैं बता दूंगा अभी ऑनलाइन आवेदन कैसे होगा, ठीक है। आगे देखते हैं तो यहाँ पे आपका अगली कोर्स है प्लास्टिक मोल्ड टेक्नोलॉजी में डिप्लोमा, ठीक है। लेटरल एंट्री होगा और इसमें दो साल का आपका कोर्स है। आगे देखते हैं तो चौथी हमारी कोर्स है प्लास्टिक टेक्नोलॉजी में डिप्लोमा, ठीक है, और ये भी आपका लेटरल एंट्री होगा, दो साल की कोर्स है। सिंपली इसमें आपको ट्वेल्थ होना है, साथ ही आप ट्वेल्थ साइंस हो तभी आप अप्लाई कर पाएंगे, आर्ट्स और कॉमर्स वाले अप्लाई नहीं कर पाएंगे। आर्ट्स और कॉमर्स वाले अप्लाई कर पाएंगे तभी जब आपने टेंथ के बाद जो है आईटीआई कर रखा है। और आईटीआई में कौन कौन से ट्रेड, स्पेशली जो है मशीनिस्ट ट्रेड, ड्राफ्टमैन, मैकेनिक, ठीक है, फिटिंग, प्लास्ट प्लास्टिक्स और पॉलीमर, केमिकल प्रौद्योगिकी, ठीक है। तो अगर ये सभी में अगर आपने टेंथ के बाद आईटीआई किया है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे और आपका जो है प्रवेश परीक्षा हो जाएगा। प्रवेश योग्यता परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर जो है आपका चयन किया जाएगा, ठीक है। ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है अभी मैं आपको बताऊंगा। अब देख लेते हैं तो यहाँ पे जो है प्रवेश योग्यता परीक्षा में उपस्थित होने वाले उम्मीदवार भी उपरोक्त सभी पाठ्यक्रम में आवेदन करने के पात्र हैं, ठीक है। फिर बोला गया है कि उपरोक्त सभी पाठ्यक्रम के लिए कोई भी आयु सीमा नहीं है, ठीक है। आप कितने भी एज के हों, मिनिमम फोर्टीन ईयर होना ही चाहिए, ठीक है, कम से कम चौदह साल के होने ही चाहिए तभी आप अप्लाई कीजिएगा। और वैसे लगता है चौदह साल के कोई भी उससे कम का तो होगा ही नहीं। महत्वपूर्ण तारीख फिर से एक बार डेट नोट कर लीजिएगा, अट्ठाईस तारीख आपका लास्ट डेट है और ग्यारह छः को आपका एग्जाम होने वाला है। और अगर इससे भी ज़्यादा डिटेल में आपको इंस्ट्रक्शन चाहिए तो यहाँ पे इतने सारे नंबर दिए गए हैं, आप किसी भी नंबर को फ़ोन कर सकते हैं, ठीक है। अब देख लेता हूँ हम आपको PDF, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे सारा कुछ फी स्ट्रक्चर दिया गया है, ठीक है। आपके छः सेमेस्टर होंगे और यहाँ पे मैं इसका PDF का लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग इजीली देख सकेंगे। वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसके लिए मैं आपको PDF के डिस्क्रिप्शन, जो ये PDF है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप लोग डाउनलोड करके पढ़ सकेंगे। दो PDF है, ये पहला हो गया और ये आपका दूसरा PDF हो गया जो दो साल के कोर्स के लिए है, ठीक है। दो प्रकार की कॉस्ट है, सॉरी ड्यूरेशन है, एक दो साल के लिए, एक तीन साल के लिए। तो दोनों का मैं PDF का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। और तब भी अगर आपको कोई दिक्कत होगा तो फिर भी यहाँ पे आपको जो है नंबर दे दिया गया है, कॉन्टैक्ट नंबर आप कर सकते हैं, ये देखिए, ठीक है। यहाँ पे दो तीन नंबर हैं, आप किसी भी पे भी फ़ोन करके पूछ सकते हैं डिटेल में। एंड मैं इसका कैंपस भी आ, हो पाया तो मैं दिखा दूंगा, ठीक है, कैंपस टूर करवा दूंगा।
और आपको यहाँ पे जो है प्लेसमेंट की गारंटी दी जाती है। और ये रहा cipet का कैंपस, इसका भी PDF का लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। आप डिटेल में यहाँ पे पढ़ सकते हैं, ठीक है, देख सकते हैं cipet, और ये रांची में है। आप ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं, नॉट ओनली झारखंड। ये यहाँ पे सब कुछ आपको क्लासरूम वगैरह, फैसिलिटीज़, कंप्यूटर लैब, लाइब्रेरी सारा कुछ दिखा दिया गया है, ठीक है। कल्चरल इवेंट्स भी होते हैं, हॉस्टल है, सब की सुविधा है, ठीक है। एंड यहाँ पे देखिए आजकल जो है जनरल कोर्स करके आदमी बहुत लाइन में लग गया है, और इस मतलब कि कुछ स्पेशल कोर्स कीजिएगा तो आपका जो है इसमें बेनिफिट ही होता है टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में। तो इसका PDF का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। और अब भी कोई दिक्कत होगा तो कॉन्टैक्ट नंबर मैंने बता ही दिया है, बाकी आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। पूरा के पूरा आपका जो है 20 पेज का PDF है, इसमें आप सारा कुछ देख सकते हैं ऑल ओवर इंडिया से। और एग्जाम डेट यहाँ पे इतने सारे डिपार्टमेंट है, कॉन्टैक्ट डिटेल भी दिया गया है, सारा कुछ आप अपने तरह से अब कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए क्या करना होगा वो मैं प्रोसेस थोड़ा सा बता देता हूँ। अब देखिए आपको जो है यहाँ पे ऑनलाइन करने के लिए आना होगा गूगल पे, और यहाँ पे सिंपली सर्च करना होगा cipet, C I P E T, ठीक है। सर्च कीजिएगा जैसे ही तो आपके सामने खुल जाएगा एक पेज, और इसको जो है इसके होम पेज पे क्लिक कीजिएगा, और आप में इसमें जो है मोबाइल हो या लैपटॉप है दोनों से हो जाएगा। cipet पे क्लिक कीजिएगा। अब यहाँ पे जो है आपको डिटेल में पता चल जाएगा और यहाँ से आप अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। देख सकते हैं इसका पूरा का पूरा कैंपस ऑल ओवर इंडिया में है, झारखंड में भी है। तो ये रिक्वायरमेंट यहाँ पे निकली हुई है एंड डिटेल में आप यहाँ से अप्लाई भी कर पाएंगे, ठीक है। रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा और यहाँ से अप्लाई कर पाएंगे। तो सारा कुछ यहाँ पे दिया गया है। और अब भी कोई दिक्कत होता है तो आप किसी साइबर कैफ़े से भी जा कर के अप्लाई कर सकते हैं, बाकी आप कर लेंगे उतना है, ठीक है। तो यहाँ पे सारा कुछ है, देखिए मनसुख मंडाविया, नरेंद्र मोदी सभी के यहाँ पे। तो ये कोई फेक न्यूज़ नहीं है, आपको ये बात तो यहाँ पे क्लियर हो गई। अब देखिए cipet admission test 2023 है, cipet रिक्वायरमेंट है, सारा कुछ आप डायरेक्टली यहाँ से भी जा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपका जो है मैंने वेबसाइट भी बता दिया कहाँ से आपका अप्लाई होगा, तो सारा कुछ आप यहीं से कर सकेंगे, ठीक है।